Hello everybody, welcome to chapter number 10 MP board special English. आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा नंबर 10 चैप्टर जिसका टाइटल है the last leaf. क्या क्या होगा अभी देखते हैं। This is a story of two young artist. इस स्टोरी में दो नौजवान आर्टिस्ट दिखेंगे, एक का नाम सू, एक का नाम Johnsy. Johnsy falls ill with pneumonia. Johnsy किससे बीमार होगी? निमोनिया से। और she develops a superstition that she will die the same moment last leaf of the ivy creeper outside her window falls. क्या क्या हुआ? जो, जो ये थी अपनी जॉन्सी, उसने एक, अ, सुपरस्टिशन, सुपरस्टिशन का मतलब होता है अंधविश्वास, पाल लिया कि उसकी मौत हो जाएगी उसी क्षण जिस क्षण ये जो आईवी क्रीपर है, आईवी क्रीपर का मतलब होता है एक बेल है, मनी प्लांट समझ लो या कोई भी प्लांट जिसकी बेला चलती है, जैसी बोले इसकी आखिरी पत्ती गिरेगी तब मैं भी निपट जाऊंगी। Due to this superstition her illness become psychological. अब उसकी बीमारी साइकोलॉजिकल हो गई। साइकोलॉजिकल मतलब मनोवैज्ञानिक तौर पे बीमार है वो, सच्ची मुच्ची बीमार नहीं है, मन बीमार है। There is one Brahmin and old painter. एक ब्राह्मण है, वो ओल्ड पेंटर है, वो जॉन्सी की मदद करता है, ग्रीन कलर की बनाता है। अब देखते हैं अपन इसकी समरी इंग्लिश में क्या क्या होगा, समझ में तो आ गया। दो आर्टिस्ट रहेंगे, स्यू जॉन्सी, एक ब्राह्मण, तीन ही कैरेक्टर है। बोलो कौन कौन से? सू, बोलो सू, उसके बाद बोलो ब्राह्मण और जॉन सी। ये तीन कैरेक्टर में पूरी स्टोरी होगी। मैं आपको इसका पिक्चराइजेशन भी करके दूंगा, अभी नहीं आगे करके दूंगा। एक मास्टरपीस बनाऊंगा जिसमें सब पूरे जितने भी चैप्टर है ना सबको पिक्चराइज करके आपको एक ही वीडियो में पूरे समझाऊंगा जितने हैं आपके। The street in a little district west of Washington, विदेश का चैप्टर है Washington, Washington America, were broken into strips. जो शहर है अमेरिका का वॉशिंगटन, वहां की जो गलियां हैं वो टुकड़ों टुकड़ों में है। स्ट्रिप्स का मतलब होता पट्टी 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 पट्टी, क्या है? पट्टीदार है। One street cross itself once और ट्वाइस, एक ही गली अपने आप को एक दो बार काट देती है। ऐसी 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 खतरनाक मोड है।
They created a maze for new visitor. नया कोई व्यक्ति आएगा वहां पे वो रोड को समझ ही नहीं पाएगा। The art people came there and turn the quaint old Greenwich Village into a colony. बहुत ध्यान से समझो क्या क्या हुआ। ये जो कहानी है ये वॉशिंगटन की है। वॉशिंगटन में ऐसा शहर है जहाँ पे बहुत सारी गलियां हैं और वो गलियां अपने आप को ही बार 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 काट देती है, ऐसी ऐसी चलती है जिससे नए मुसाफिर को बड़ी दिक्कत जाती है। वो वहाँ पे अपना घर अच्छे से नहीं देख सकता है, कोई भी पता नहीं देख सकता। It's a मेज। मेज मतलब बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। पीपल केम there, पर फिर भी कौन आते हैं? आर्टिस्ट लोग आते हैं और उसने उस गांव को क्या बना दिया? शहर बना दिया, बहुत बड़ी कॉलोनी बना दिया। यहां तक बात समझ में आई? छोटा सा शहर है पर आर्टिस्ट ने आके उसको कॉलोनी बना दिया। The two young artist name Sue and Johnsy, दो आर्टिस्ट हैं, एक का नाम सू, एक का नाम Johnsy. Top storey of old brick house there, बड़े से घर में सबसे ऊपर रहते हैं। Sue was from Maine and Johnsy was from California. एक लड़की मेन से है और दूसरी आर्टिस्ट कैलिफोर्निया से है। कॉमन टेस्ट इन आर्ट, दोनों को एक ही कला पसंद है, इसलिए उन्होंने स्टूडियो ज्वाइन कर लिया मई महीने में। इन नवंबर, ध्यान से देखना, मई में दोस्ती हुई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, छह महीने बाद जॉन्सी फेल सीरियसली इल। क्या क्या हुआ? दो लड़की मिली, एक का नाम जू, एक का एक का नाम सू, एक का नाम जॉन्सी। उन दोनों को एक ही समान की कला पसंद थी, दोनों में दोस्ती हो गई, एक ही फ्लैट में रहने लगे। अब छह महीने बाद जॉन्सी को हो जाती है बीमारी। क्या हो जाता है? नीमोनिया। सर्दी खांसी ना मलेरिया हुआ, ये गई इसको निमोनिया हुआ। She could hardly move, चल फिर नहीं पाती है। निमोनिया, निमोनिया एक बहुत तेज बुखार है, नथिंग मोर देन फीवर, बस बस निमोनिया मतलब बुखार। हाँ हाँ, ये लड़की ने सीरियस ले लिया, वो चल फिर नहीं पा रही है। मैंने आपको बताया ना, साइकोलॉजिकल बीमारी बड़ी नहीं है। जॉन्सी ने सोच लिया कि मुझे मुझे निमोनिया बहुत खतरनाक है, मैं मर जाऊंगी। निमोनिया नहीं मारेगा, जॉन्सी की सोच उसको मारेगी। Her bed was near the window, पलंग खिड़की के पास है। It overlook the brick wall of the opposite house. Sue was deeply worried. Sue जो उसकी दूसरी सहेली है जॉन्सी की, उसको बहुत बहुत चिंता हो रही है कि यार ये जॉन्सी क्या कर रही है। She sent for a doctor. Johnsy के इलाज के लिए निमोनिया के एक डॉक्टर भेजा सू ने। But the doctor told Sue that Johnsy had lost his will to live.
Johnsy has lost will to live, यानी जॉन्सी बीमारी की वजह से नहीं मरेगी, पर उसने जीने की आशा छोड़ दी। Her chances of survival were just 10%, 100 में 90% तो मर जाएगी। Medicine will not help her, दवाई गोली उसको बचा नहीं सकती। Sue made her best effort to make Johnsy take interest in her surroundings. Sue चाहती है कि जॉन्सी बच जाए, बच जाए, बच जाए। वो पूरी कोशिश कर रही है कि जॉन्सी का जीवन में फिर से, फिर से नई ऊर्जा आ जाए। She talk to her about cloth, about fashion, कपड़ों के बारे में बात करती है, जो ट्रेंडिंग कर रही है वो फैशन के बारे में बात करती है। ड्राइंग बोर्ड लेके आती है। Started painting, while painting she whistle, सीटी बजाती है, सीटी बजाती है, सीटी बजाती है, पेंटिंग करती है, कपड़ों की बात करती है, फैशन की बात करती है। अरे कुछ तो बोल लड़की जॉन्सी, कुछ तो बोल। A very old ivy climb half way up the brick wall. Vine मतलब ये एक क्रीपर है, बेला है, आईवी की बेला है, ये आधा आधा रास्ते आ चुकी है दीवार पर। It was winter, its leaves were falling. ठंड का मौसम है, पतझड़ लग गया, उसकी पत्तियाँ गिर रही है। Johnsy was counting backward from 12 downwards. Johnsy बोलती है 12 11, मतलब इतने दिन बचे हैं। She ask what it was all about. वो पूछती है सू के, क्या है बोले ये, क्या तू कर रही है, 12 11 क्या गिन रही है। Johnsy told her that she would pass away as soon the last leaf fell. बोले ये जो मैं गिनती गिन रही हूँ ना 12 से, ये मैं बता रही हूँ कि अब मुझे जाना है। It would happen in 3 days, 3 दिन में मेरा काम लग जाएगा। Johnsy's condition went from bad to worse with the falling each leaves from the ivy. जैसे जैसे आईवी की पत्ती गिरती है वैसे वैसे जॉन्सी का जीवन के प्रति एकदम निराशा आ जाती है और वो बोलती है कि अब तो मैं नहीं बच पाऊँगी। Sue called her idea nonsense but could not get it out Johnsy mind. Sue समझती है कि ये बिल्कुल बेहुदी बात है, पर उसके दिमाग से बात वो निकाल नहीं पाती है। She told her in vain that she would be all right. Vain, vain का मतलब होता है बिल्कुल बेसो, बिना सोचे समझे और बिना कोई ठोस सबूत के, बस ऐसे ही बोल दिया कि तू बच जाएगी, मत चिंता कर। Johnsy began to prepare for death. Johnsy समझ गई कि अब तो मुझे मरना है। She thought of a plan to save her friend's life.
सू ने प्लान बनाया अपनी सहेली को बचाने का। यहां तक के फट से कहानी समझो। बोलो एक सू है और बोलो एक कौन है, जॉन्सी है। ये सू ने देखा जॉन्सी की दोस्ती हो गई सेम आर्ट के कारण। छह महीने बाद जॉन्सी को क्या हो गया, नीमोनिया। नीमोनिया की स्पेलिंग कहां से शुरू होती है, पी से, पी एन ई, नीमोनिया। उसको हो जाता है निमोनिया, किसको, जॉन्सी को। और जॉन्सी बोलती है अब तो मुझे जाना है। जैसे ही आईवी की लीफ गिरते जाती है, जॉन्सी बोलती है कि अब मैं जाऊंगी, अब बची है आखिरी पत्ती। Johnsy had fallen last night, she went to Brahman. अब जाती है सू किसके पास, ब्राह्मण के पास। ये कौन है, ओल्ड पेंटर। तीन कैरेक्टर है, एक सू है, एक जॉन्सी है और एक ब्राह्मण है। ये बिल्कुल पिक्चराइज होगा एक ही वीडियो में, पूरे चैप्टर की फोटो के रूप में पीपीपी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन रहेगा। बिल्कुल एक बार में आपको पूरा समझ में आएगा, पर अभी नहीं, अभी नहीं, ये वाले वीडियो में नहीं, आगे करूंगा। He lived on the ground floor. अब वो किसके पास जाती है, ब्राह्मण के पास जाती है जो ग्राउंड फ्लोर पे रहता है। यहां पे तीसरा कैरेक्टर आया Brahman. He had a hearty desire to paint a masterpiece. जैसे मेरे दिल में डिजायर है कि मैं आपको एक ऐसी, ऐसा वीडियो दूंगा, ऐसा वीडियो दूंगा कि एक ही वीडियो पूरे चैप्टर को समझा देगा जितने भी किताब में है क्लास टेंथ की। ऐसे ही ब्राह्मण के मन में डिजायर था कि एक ऐसी पेंटिंग बनाऊंगा, ऐसी पेंटिंग बनाऊंगा कि सब उसकी बात करेंगे, तारीफ करेंगे। However he had no success so far. पर बेचारे को अभी तक के ऐसी कोई उपलब्धि नहीं मिली, ब्राह्मण को नहीं मिली। He she apprised Brahman about Johnsie's fancy. Sue बोलती है ब्राह्मण को कि जॉन्सी सोचती है कि ये लास्ट पत्ती गई कि वो काम लग गया उसका। Brahman followed Sue to their room. Johnsy was still sleeping. वो आता है कमरे में, जॉन्सी अभी भी सो रही है। The ivy creeper had only one leaf left on it. वो ईवी क्रीपर पे एक ही पत्ती है, बाहर बारिश हो रही है और वो पत्ती भी गिर गई। हो गया खत्म, फिनिश, टाटा बाय बाय, हो गया, हो गया। आखिरी पत्ती भी गिर गई। पर, पर, पर Brahman painted a leaf in green colour. Johnsy को नहीं पता आखिरी पत्ती गिर गई, जॉन्सी सो रही है। बर्मन ने अपना पेंट ब्रश उठाया, पुताई का ब्रश उठाया, वो क्या है दीवार पे है ना बेला, तो वो दीवार के ऊपर जाके उसने पत्ती की पेंटिंग बना डाली। It look exactly like the real leaf. सोई थी जॉन्सी, पेड़ कहां पर है, बेला बेला कहां पर है, दीवार पे है, दीवार के ऊपर ब्राह्मण ने लेडर निशानी लगाई, ब्रश उठाया और दीवार पे पत्ती बना दी। Johnsy woke up next morning, अगली सुबह जॉन्सी उठी। She began to wait for the last leaf to fall. बोले अब तो आज अपने को जाना है। She saw out of the window every hour but it did not fall even the stormy evening. Johnsy बाहर घड़ी घड़ी जाती है, देखती है, पर वो पत्ती गिरी नहीं रही है, तूफान आया तो भी। This revived a will to live in Johnsy. Johnsy के, जॉन्सी को रिवाइव मिल गया। बहुत बढ़िया, बहुत बड़ी खबर। हमारे चैनल पे कुछ पबजी प्लेयर आके बोल रहे हैं जॉन्सी को रिवाइव दे दिया ब्राह्मण ने। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जय पबजी। जॉन्सी को रिवाइव मिल गया। कौन ने रिवाइव दिया? कौन ने रिवाइव दिया? ब्राह्मण ने रिवाइव दिया। कैसे रिवाइव दिया? एक लीफ बना के। Johnsy accused herself, she felt that it was sin to wait to die. अब जॉन्सी बोलती है ये तो बड़ा पाप है कि मैं मृत्यु का इंतजार कर रही थी और मृत्यु चाह रही थी। न्यू होप, उसके मन में नई उमंग आ गई। She took lots of soup, उसने बहुत ज़्यादा गर्म सूप पीना शुरू कर दिया। Her condition began to improve और वो आउट ऑफ डेंजर आ गई। शू तो उसके बाद जब वो अच्छी हो गई तब सू ने बताया कि जो LAST leaf थी वो पेंटिंग थी ब्राह्मण की। Brahman worked in the rain during the night and caught pneumonia. It was his masterpiece. Brahman ने तेरे लिए रात भर जाग कर बारिश में, बारिश में बनाया वो मास्टरपीस। अब फटाक से इसकी समरी देखेंगे हिंदी में। वॉशिंगटन के पश्चिम में एक छोटे जिले की गलियां टूटी हुई और शाखाओं में बटी हुई थी। गलियां कैसी है? टूटी हुई है और शाखाओं में बटी हुई है। एक ही गली स्वयं को एक या दो बार पार कर जाती थी, नए आगंतुक को धोखा देती थी। कलाकार लोग वहां आते थे और उन्होंने इस विचित्र ग्रीनविच गांव को बसाकर कॉलोनी बना दिया। ईंटों के एक पुराने घर की सबसे ऊंची मंजिली पर स्यू तथा जॉन्सी नामक दो युवती कलाकार रहती थी। एक लड़की मेन से थी और एक कैलिफोर्निया से थी। कला में समान रुचि के कारण दोनों मई में इकट्ठा स्टूडियो ले लिया था, एक ही कमरा दोनों ने ले लिया था। नवंबर में जॉन्सी बहुत बीमार हो गई, उसको निमोनिया हो गया, बिना हिले लेटी रही, पलंग खिड़की के पास था, घर की ईंटों की दीवार पर नजर आती थी, बेहद परेशान थी। उसके डॉक्टर को बुलाया, डॉक्टर ने बताया कि उसकी जीवित रहने की इच्छा चली गई, केवल 10% है, दवाई कुछ भी नहीं कर सकती। भरसक पूरे प्रयत्न किए ताकि जॉन्सी की बातें में रुचि ले, कपड़ों की बात की, फैशन की बात की, यहाँ वहाँ हर जगह की बात की। ड्राइंग बोर्ड भी जॉन्सी के कमरे में ले गई, पेंटिंग करना चालू किया, सीटी बजाना चालू किया। आईवी की बेल दीवार पर चढ़ी हुई थी।
बहुत पुरानी आईवी की बेल आधी दीवार पर चढ़ी हुई थी। शीत ऋतु थी, पत्ते गिर रहे थे, बाहर से नीचे की तरफ उल्टी गिनती गिन रही थी। अब क्या है? जॉन्सी ने उसे बताया कि, क्या बताया जॉन्सी ने? जॉन्सी ने बताया कि जैसी ऑल्वी का अंतिम पत्ता गिरेगा उसकी मृत्यु हो जाएगी, तीन दिन के अंदर वो मर जाएगी। आईवी प्रत्येक पत्ते के गिरने से जॉन्सी के हालात बदतर होते थे। विचार बड़ा बेकार लगा, परंतु उसके दिमाग से इस बात को वो निकाल नहीं पाई। अब क्या बोले, जॉन्सी मृत्यु की तैयारी करने लगी। अपनी सहेली को बचाने के लिए उसने एक योजना बनाई और वो किसके पास गई? बरमन। बैरम बैरमन एक बूढ़े पेंटर के पास गई। नीची मंजिल में रहता था, उसको उत्तम कृति बनाने की अभिलाषा थी, परंतु उसको अभी तक कोई सफलता नहीं मिली। उसने बैरमन को जॉन्सी की सनक के बारे में बताया कि जॉन्सी बोलती है कि जैसी ही आखिरी पत्ती गिरेगी वो निपट जाएगी और इसकी आखिरी पत्ती आज गिर जाएगी। बैरमन सू के पीछे पीछे उसके कमरे में गया। जॉन्सी सोई थी और उसने क्या किया, आईवी की बेल पर केवल एक पत्ता बचा हुआ था, जोर की वर्षा हो रही थी, रात को अंतिम पत्ता गिर गया, गिर गया, पर इसने जाके वहां पे पत्ता बना दिया। प्रत्येक घंटे के बाद जॉन्सी खिड़की के बाहर आती, परंतु तूफानी शाम को भी वो पत्ता नहीं गिरा। जॉन्सी के भीतर रिवाइव मिल गया, जीने की इच्छा जागृत हो गई। जॉन्सी ने स्वयं को दोषी ठहराया कि क्या मैं मृत्यु के लिए सोच रही थी। उसके भीतर नई आशा आई, उसने गर्म सूप लिया और उसके हालात सुधरने लगे और वो खतरों से बाहर आ गई। जब वो खतरों से बाहर आ गई तो सू ने उसको बताया कि केवल पेंटिंग थी और वो पत्ता तो गिर गया था। बहरम ने वर्षा में काम किया और बहरम को निमोनिया हो गया और यही उसकी मास्टरपीस थी। किसकी? बैरमन की। समझ में आई स्टोरी? अगर समझ में आई हो तो लाइक करो, लाइक करो, लाइक करो और वीडियो को शेयर करो, शेयर करो, शेयर करो, लाइक भी करो, शेयर भी करो।